पुलिस महा निरिक्षक दूर्ग रेंज की पहल से दूर्ग एवं राजणन गाउं पुलिस की द्वारा चलाया गया जॉइंट बॉर्डर ओपरेशन सबक किनारे खड़े ट्रकों, होटलों, लौजों वधावों में ये चेकिंग अभियान चलाया गया दूर्ग पुलिस या तयाज जाग रुकता था अपराद एवं अपरादी को लोगों के खिलाप लगातार कारवाई कर चलाय जाय रहा है भियान के तहट सोमबार रात पुलिस मानिरिक्षक दूर्ग बियन मीना की पहल से दूर्ग एवं राजनन गाउं पुलिस की तवारा सविक्त चेकिंग अभियान किया गया जिसमें स्वयम पुलिस अधिक्षक डॉक्टर अभिशेक पल्लाव शामिल होकर अपनी अधिकारियों की टिम के साथ धाबा, लोज, सरक किनारे, खड़े ट्रकों की सगन जाच कर चेकिंग अभियान चलाया गऑर तलब है कि अभियान को दुर्ग जिले के साथ सवयंक तरूप से राजणनगाउं पुलिस के द्वारा भी जिला राजणनगाउं दुर्ग सीमा से आरम किया गया जिसमें पुलिस अधिक्षक राजनन गाउं प्रफूल ठापूर के नयतितों में भी अभियान चलाए गया जिस पर जिला दुर्ग पुलिस की द्वारा समस्त थाना एवं चौकी में थाना प्रभारियों एवं जवानों के माध्यम से भी अपने अपने शेत्र में अभियान चलाए गया वह दुर्ग पुलिस की द्वारा अधिक्षक शेत्र से शुरुआत कर 80 से अधिक जवानों और 18 से अधिक गाडियों में शहर को सुरक्षित एवं नशामुक्त बनाने के दिशा में अभियान चलाए गया इसके साथ ही अंजोरास्तित साउतेक्स धाबा को पुलिस अधिक्षक महोदै दुर्ग के द्वारा सोयम चेक किया गया साथ ही राजपुताना धाबा दसरकल लौच प्रिंस धाबा दुर्गेज धाबा इंदरद धाबा एवं अन्य धाबों को चेक किया गया धाबे के सामने ट्रक चालकों को भी पार्किंग स्थल पर ट्रक खड़ा करने एवं ट्रक साइड में खड़ा कर इंडिकेटर एवं रिफलेक्टर का उपयोग करने समझाईज दी गई इस संबन में दुर्ग पुलिस अदिक्षक डॉक्टर अभीशेक पल्लाव ने मीडिया के समाक्ष इस तरह की जानकारी दी जर्ग प्रक से नुके गारीयों से या बड़ी गारीयों से तक्रादे काफी जाने करी तो इसके निफिछ दागातार चेकिन की जारी है और 10-15 दिनों के बाद चेकिन कुप्लिट जब पॉंप्लिक्टी और तो इसके बाद आए अगर आएग्ट पॉस्तिया जाएगी तो गंजी धाव में के ज़्राप कारवाई की ज़िए ग्रेंडी सीन न्यूस के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट